Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel दोस्तो आज की वीडियो में एक और नई internship देखेंगे जो की cognizant की तरफ से post हुई है ये internship skill based internship है मुझे comment section में काफी messages आये थे comments आये थी कि आप data science related internship के बारे में बताईए तो दोस्तो इस वीडियो में data science से related ही internship के बारे में बात कर रहा हूँ जो की cognizant की तरफ से post हुई है आज ही के दिन post हुई है February 11, 2021 के दिन मैं आपको बता दू यहाँ पे जो shift रहेगी वो आपकी day job की shift रहेगी आपके पास data science, data integration and access की skills होनी चीए means उन्होंने ये skills मांगी है यहाँ पे कोई भी eligibility criteria या particular mention नहीं करा गया है कि आपके इतने percentage होना चीए आप यह इस batch से pass out होना चीए तो दोस्तों यहाँ पे आपको intern की job post मिलने आली है means यह एक internship है location आप देख सकते हैं चन्नाई तमिलनाडू इंडिया है must have skills से data science, data integration and access तो data sciences से related internship है अब apply now पे जाके हम apply कर लेते हैं जैसे हम आप apply now पे जाएंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पर resume का option दिया है तो जैसी आप इस resume वाले option पे क्लिक करेंगे तो आपका resume आपको fill करना है आप previously employed by cognizant तो yes or no अगर आप ने आप महाँ पे cognizant में कभी काम किया है तो आप yes कीजे नहीं किया है तो no और फिर आपको total experience किता है और आपकी जो skills से वो क्या है अब next करते है नेक्स्ट पे जाके देख लेते क्या है अब यह review and submit आ गया step 2 है मतलब यहाँ पे दो step है तो first हमने कर लिए second भी अब कर लेते हैं यह पूरी आपकी information आ गई है यह e-signature है कि आप cognizant में apply कर रहे है अब जैसी हम यहाँ पे click करेंगे अब हम submit कर देंगे और अब हम देख लेते हैं कि यहाँ पे हमारी application submit हो जाएगी तो दोस्तो इस type से पे लिखा आगया है कि thank you you have successfully applied for intern अब हम यहाँ पे gmail पे जाके check कर लेते हैं कि क्या हमें cognizant की तरफ से कोई mail आया है कि हमने यहाँ पे apply कर दिया है दोस्तो mail आने में थोड़ा time लग सकता है पर जब तक हम यहाँ पे देख सकते हैं कि case type से हमने यहाँ पे internship में apply कर दिया त दोस्तों मुझे आपके suggestions की काफी जादा ज़रूरत है आप मुझे अपने suggestions बताइए कि आपको case type के job update एंटेंशिप चाहिए तो मैं उस type से videos आपको बनाता रहूँगा upload करता रहूँगा आपको best से best job update बताऊँगा authenticate link के साथ उम्मीद करता हूँ आपको video अच्छे लग योगी थैंक यू